एक और बाप है जिस पर ध्यान जाने के आवश्यक्ता है यह सदन क्यों नहीं चलने दिया जाता है इसलिए नहीं कि सरकार की प्रति रोश है एक इन्फियरिटी कॉम्प्लेश के कारण नहीं चलने दिया जाता है क्योंकि विपक्ष में भी विपक्ष में भी विपक्ष में भी ऐसे होनहार सांसद है ऐसे तेजस्वी सांसद है और मैं मानता उनको सुनना उनके विचार अपने आप में एक बहुत बड़ी एसेट है लेकिन अगर सदन चलेगा तो उनको बोलने का आपसर मिलेगा अगर वो बनेंगे बोलेंगे तो बहुत उनकी जैजेकार होगी तब हमारा क्या होगा यह चुलता सता रही है यह इंफ्यारिटी है कि विपश्ट के सामर्थवान सांसद न बोल पाएं विपश्ट के सामर्थवान सांसदों की प्रतिभागा परिचेश देश को नहोग इसलिए यह सरकार को रोकने वाली बात तो अपनी जगा पे हैं लेकिन विपश्ट में कोई ताकतवर बनना नहीं चाहिए कोई होनहार दिखनाने चाहिए इस इंफ्यारिटी कॉंप्लेस का परणाम है इसलिए बहुत अब जैसे इस बार समस्वा चला तो मैंने देखा कितने तेजस्वी लोग हैं हमरे पास कितने शांदार विचार रखते हैं जी पिछले दो सदन में उनका कोई लावी न और इसलिए यह मैं समझता हूं कि बहुत आवश्यक हैं और मैं देखा हूं कि बहुत तड़ी करके हमारे लिपस्टे भी छोटे-छोटे दल के सदसे हैं चार मेंबर होंगे तीन मेंबर होंगे और कुछ लोग मनोरंजिन भी करवाते हैं